नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूटूब चेनल टेज सुरज दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं रियल में C65 5G फोन में लॉक स्क्रीन पर आटोमेटिक चेंज वाल पेपर शेटिंग कैसे आन करें तो गाइज आपको सबसे पहले करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने फोन की शेटिंग को आन करना होगा guys आप अपने phone की setting को on करना उसके बाद कुछ इस प्रकार का interface open हो जाएगा आप यहांसे थोड़ा सा स्कोल अप करेंगे आपको देखें यहाँ पर एक option मिल जाएगा home screen lock screen का option आप इस पर click करना उसके बाद कुछ इस प्रकार का interface open होगा आप यहां से थोड़ा सा स्कूल अप करेंगे आपको देखें यहाँ पर एक आप्सन मिल जाएगा Lock Screen में Gillence for Realme का आप्सन आप इस पर क्लिक करना उसके बाद कुछ इस प्रकार का Interface ओपन होगा आपको First Number पर मिल जाएगा Activate on Lock Screen का आप्सन आप इसे आन कर दीजीगा आप देख सकते हो यहाँ पर आपका है Only Gillence Storage और Wallpaper Mix इसमें क्या है जो कंपनी की तरफ से जो Wallpaper मिलेंगे उसमें आपको Lock Screen पर शो होगा और यहाँ पर Wallpaper Mix में आप Gallery से भी कोई Wallpaper यूज कर सकते हो तो गाईज आप अपनी फोर में कुछ इस प्रकार से Lock Screen पर आप्टिबेटिक चेंज Wallpaper शेटिंग आन करना चाहते हो तो आप कर सकते हो I hope गाईज आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं फिर किसी दिन नेस्ट टॉपिक नेस्ट वीडियो तब तक के लिए बाई